Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे।
दुर्गा पूजा पर बांग्लादेश में मंदिरों में तोड़फोड़ के बाद तीन की मौत, 22 जिलों में पैरामिलिट्री फोर्स तैनात। बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ अमानवीय व्यवहार एक बार फिर से खुलकर सामने आ गया है। बता दें, यहां दुर्गा पूजा के दौरान हिंदू मंदिर में इस कदर तोड़फोड़ की गई कि दंगे भड़क आए। बता दें, इस दंगे में तीन लोगों के मारे जाने और कई लोगों के घायल होने की खबर है। फिलहाल स्थिति को कंट्रोल करने के लिए बांग्लादेश सरकार ने 22 जिलों में अर्धसैनिक बलों की तैनाती कर दी है। बता दें, ढाका से करीब 100 किलोमीटर की दूरी पर कमिला नाम की जगह पर ईर्ष्या निंदा के आरोपों के बाद मंदिर में तोड़फोड़ की गई है। झारखंड में 25 दिसंबर से पहले पंचायत चुनाव। झारखंड में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की हलचल तेज हो गई है। बता दें, राज्य निर्वाचन आयोग और प्रदेश सरकार ने चुनाव संबंधी सभी तैयारियां पूरी कर ली है। ऐसे में चुनाव के तारीखों का ऐलान जल्द होने की संभावना है। रिपोर्ट के अनुसार सरकार 15 नवंबर से चुनावी प्रक्रिया शुरू करने की कोशिश में जुटी है। बता दें, सरकार चाहती है कि पंचायत चुनाव को 25 दिसंबर से पहले करा लिया जाए। बता दें कि राज्य निर्वाचन आयोग ने कुछ दिनों पहले ही जिलों के कलेक्टर और एसपी से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की थी। इस मीटिंग में मतदान केंद्रों की स्थिति और सुरक्षा व्यवस्था की समीक्षा की गई थी। बता दें, मीडिया रिपोर्ट की माने तो नवंबर के पहले सप्ताह में चुनाव की घोषणा हो सकती है। बन्ना गुप्ता ने सरकार की ओर से मांगी माफी, उपायुक्त ने बंद करा दिया था भोग वितरण। दुर्गा पूजा के दौरान बुधवार को जमशेदपुर जिला प्रशासन ने काशीडीह के पूजा पंडाल में जो कुछ किया उसके लिए झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने सरकार की ओर से माफी मांग ली है। बन्ना ने गुरुवार को कन्या पूजा के दौरान कहा कि जिला प्रशासन को अतिरेक में आकर कार्रवाई नहीं करनी चाहिए थी। वहां जो कुछ हुआ उसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूं। इससे लगता है कि अब इस मामले का पटाक्षेप हो गया है, क्योंकि अभय सिंह ने जिला प्रशासन से माफ़ी मांगने को कहा था। वैसे इस मुद्दे पर गुरुवार को शाम पाँच बजे दुर्गा पूजा समितियों की बैठक होने वाली है। बता दें, बन्ना ने यह भी कहा कि कोरोना की तीसरी लहर की संभावना बनी हुई है, इसलिए पूजा समितियों को भी कोविड गाइडलाइन का ध्यान रखना चाहिए। झारखंड में अनुबंध पर एक सौ उनचालीस पदों पर भर्ती। पेयजल स्वच्छता विभाग में अनुबंध पर एक सौ उनचालीस इंजीनियरों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। इसे लेकर आरक्षण रोस्टर क्लियर हो गया है। विभाग ने भी तैयारी पूरी कर ली है। जल्द ही नियुक्ति को लेकर विभाग की ओर से विज्ञापन निकाला जाएगा। बता दें, जल जीवन मिशन अभियान को लेकर अनुबंध पर असिस्टेंट इंजीनियर और जूनियर इंजीनियर की नियुक्ति की जाएगी। इसके तहत टेक्निकल ऑफिसर के ग्यारह पदों पर, वहीं डिस्ट्रिक्ट वाटर कोऑर्डिनेटर के बत्तीस और ब्लॉक टेक्निकल असिस्टेंट के छियानवे पदों पर नियुक्ति की जाएगी।
झारखंड में डेढ़ करोड़ बच्चों को टीका लगाने का रास्ता साफ। देश में वयस्कों के बाद बच्चों को कोरोना का टीका लगाने की नीति लागू होते ही राज्य के 1.43 करोड़ बच्चों को टीका लगाने का रास्ता भी साफ हो जाएगा। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के अनुसार राज्य में 18 साल से नीचे के बच्चों की आबादी एक करोड़ तैंतालीस लाख उनचास हज़ार छः सौ अस्सी है। राज्य सरकार बच्चों को टीका लगाकर पूर्ण टीकाकरण के लक्ष्य को प्राप्त कर लेगी। इससे राज्य की पूरी आबादी को कोरोना के विरुद्ध सुरक्षा कवच मिल जाएगा। झारखंड में 15 अक्टूबर को चक्रवाती तूफान का असर, अलर्ट जारी। बंगाल की खाड़ी में एक बार फिर चक्रवात बन रहा है। बता दें, झारखंड में भी इसका असर 15 अक्टूबर से हो सकता है, जो 17 अक्टूबर तक रहेगा। इसके बाद मौसम साफ हो जाएगा। बता दें, 15 से 17 अक्टूबर तक के मौसम को लेकर मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम केंद्र के अनुसार 15 अक्टूबर को राज्य के मध्य तथा दक्षिणी हिस्सों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वहीं 16 को राज्य के मध्य, उत्तरी पूर्वी तथा दक्षिणी भागों में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। इस दौरान कहीं-कहीं गर्जन और वज्रपात भी हो सकता है। वहीं 17 अक्टूबर को राज्य में कहीं-कहीं मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। 18 और 19 अक्टूबर को आकाश में बादल छाए रह सकते हैं। इस वर्ष राज्य में मानसून की स्थिति काफ़ी बेहतर रही। रांची टी ट्वेंटी मैच के आयोजन पर संकट बरकरार। भारत न्यूजीलैंड के बीच 19 नवंबर को होने वाले टी ट्वेंटी मैच के आयोजन पर लगा ग्रहण अभी छटा नहीं है। बता दें, इस मैच के लिए बीसीसीआई ने दोनों टीमों के खिलाड़ियों और स्पोर्ट स्टाफ को ठहरने के लिए कम से कम 100 कमरा की आवश्यकता बताई है। वहीं दूसरी ओर एक आईएएस अधिकारी ने अपनी शादी के लिए 19 और 20 नवंबर को होटल रेडिसन ब्लू के 21 कमरे बुक कराए हैं। जानकारी के अनुसार उन्होंने अब तक कमरे की बुकिंग कैंसिल नहीं कराई है। गुमला की अंजलि ने जीता ब्रांड एम्बेसडर ऑफ झारखंड का खिताब। गुमला की बेटी अंजलि कुमारी ने ब्रांड एम्बेसडर ऑफ झारखंड का खिताब अपने नाम की है। बता दें, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में गौरव फाउंडेशन द्वारा आयोजित मॉडलिंग के फाइनल राउंड में झारखंड का प्रतिनिधित्व करते हुए अंजलि ने एक खिताब अपने नाम की है। बता दें, गुमला शहर के सरना टोली नदी टोली निवासी जगदीश दास की बेटी अंजलि कुमारी के इस शानदार जीत के बाद क्राउनिंग टीवी एक्ट्रेस भूमिका गुरुंग एवं शो डायरेक्टर श्वेता तिवारी द्वारा पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। मौके पर जी टीवी व एन टीवी के होस्ट एवं एक्टर आरजे राहुल सिंह मौजूद थे। काशीडीह पूजा पंडाल के पास भोग वितरण कार्य को डीसी ने कराया बंद। जमशेदपुर स्थित काशीडीह के ठाकुर प्यारा सिंह, धुरंधर सिंह कल्प दुर्गा पूजा पंडाल के पास प्यारेश्वर नाथ मंदिर में चल रहे भोग वितरण कार्य को डीसी सूरज कुमार ने बंद करा दिया। बता दें, भोग वितरण को कोविड गाइडलाइन का उल्लंघन बताते हुए डीसी ने इसे बंद करा दिया। भोग वितरण कार्य के बंद होते ही पूजा समिति के संरक्षक अभय सिंह ने डीसी के इस कार्य का विरोध किया। भोग वितरण और कोरोना गाइडलाइन को लेकर डीसी और अभय सिंह के बीच लंबी बहस भी हुई।
माता रानी की जय घोष से गूंज उठा इटखोरी का भद्रकाली मंदिर। शारदीय नवरात्र को लेकर चतरा में हर्षोल्लास है। बता दें, गुरुवार को महानवमी के मौके पर मां से आशीर्वाद लेने श्रद्धालु मंदिर और पूजा पंडालों में पहुंच रहे हैं। अष्टमी के मौके पर बुधवार की देर रात इटखोरी के मां भद्रकाली मंदिर में संधि बलि दी गई। संधि बलि होते ही पूरा मंदिर परिसर जय माता दी की जय घोष से गूंज उठा। बता दें, गुरुवार को महानवमी के अवसर पर मां सिद्धिदात्री की पूजा हुई। इस मौके पर मंदिर परिसर में श्रद्धालुओं की काफी भीड़ रही। जैपवन में हुई शस्त्र पूजा। महानवमी के उपलक्ष्य पर जैपवन स्थित टीकू हॉल में शस्त्र पूजा का आयोजन हुआ। कार्यक्रम सुबह नौ बजे से शुरू हुआ। बता दें, सबसे पहले नौ कन्याओं की पूजा की गई। जैपवन के कमांडेंट अनीश गुप्ता व परिवार भी कार्यक्रम में उपस्थित रहे। बता दें, कमांडेंट ने भी कन्याओं का पूजन कर उन्हें अपनी तरफ से उपहार दिया। इसके बाद शस्त्रों को एक जगह रखकर पूजा की गई। शस्त्रों में खुकुरी, AK-47 सहित अन्य हथियार की पूजा की गई। बता दें, ये पूजा भी कमांडेंट द्वारा ही की गई। राज्यपाल व मुख्यमंत्री ने झारखंड वासियों को दुर्गा पूजा की दी शुभकामनाएं। दुर्गा पूजा को लेकर झारखंड के मुख्यमंत्री और राज्यपाल ने राज्यवासियों को शुभकामनाएं दी है। राज्यपाल रमेश बैस ने दुर्गा पूजा की सभी को बधाई व शुभकामनाएं दी। उन्होंने मां दुर्गा से प्रार्थना करते हुए कहा कि वे सबके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि एवं उत्तम स्वास्थ्य प्रदान करें। देश व राज्य से कोरोना महामारी का पूरी तरह उन्मूलन हो एवं समाज में महिलाओं के प्रति सम्मान की भावना में और वृद्धि हो। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि सभी देश और झारखंड वासियों को महानवमी के पावन पर्व की अनेक अनेक बधाई एवं शुभकामनाएं। मां आप सभी को खुशहाल और स्वस्थ जीवन प्रदान करे, यही कामना करता हूं। मौसम विभाग, दुर्गा पूजा की नवमी को झारखंड के कई जिलों में बारिश हो सकती है। इससे त्योहार का मजा खराब हो सकता है। मौसम विभाग ने सुबह सात बजे से दस बजे तक बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, धनबाद, दुमका, पश्चिमी सिंहभूम, पाकुड़, रामगढ़, सरायकेला, खरसावां और रांची के कुछ हिस्सों में अगले तीन से चार घंटे में मेघ गर्जन के साथ वज्रपात और बारिश की संभावना जारी की है। मौसम विभाग के अनुसार आज पूरे राज्य के मौसम में बदलाव की संभावना है। झारखंड में हाथियों से मौत पर वन विभाग सख्त। राज्य के लातेहार, हजारीबाग एवं आसपास के क्षेत्रों में पांच लोगों को मौत के घाट उतार चुके झुंड से बिछड़े हाथी को वन विभाग ने अपने रडार पर ले लिया है। अगर वह हमला करने से बाज नहीं आया तो उनके खिलाफ वन विभाग सख्त रवैया अपनाएगा। बता दें, उसे बेहोश करके दूर जंगल में छोड़ा जाएगा। पीसीसीएफ पीके वर्मा के मुताबिक हाथी को बेहोश करने का संसाधन झारखंड वन विभाग के पास नहीं है। इसके लिए पश्चिम बंगाल से विशेषज्ञ बुलाने की तैयारी कर ली गई है।
बन्ना गुप्ता ने किया कन्या पूजन। शारदीय नवरात्र महानवमी पर झारखंड के स्वास्थ्य व आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता ने कन्या पूजन किया। बता दें, कदमा स्थित आवास पर बन्ना गुप्ता व उनकी पत्नी सुधा गुप्ता ने शारदीय नवरात्र को माता सिद्धिदात्री की पूजा अर्चना के साथ कन्याओं को अपने हाथ से प्रसाद खिलाया और उनका आशीर्वाद लेकर विदा किया। बता दें, इस मौके पर मंत्री के आवास पर काफ़ी चहल पहल रही। वे प्रतिवर्ष अपनी पत्नी के साथ नवरात्र पर कन्या पूजन करते हैं। नवरात्रि में पूजा कर घर वापस लौट रही तीन युवतियों को धनबाद स्थित धनसार महावीर मंदिर के समीप अनियंत्रित नगर निगम के कचरा ढोने वाले वाहन ने अपनी चपेट में ले लिया, जिससे एक युवती की मौत हो गई जबकि दो अन्य गंभीर रूप से घायल हो गई। बता दें, इस मामले में पुलिस ने वाहन चला रही स्वीपर अमित कुमार को गिरफ्तार किया है। गाड़ी सीखने के उद्देश्य से स्वीपर अमित वाहन चला रहा था, उसी दौरान घटना घटित हो गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप प्रतिदिन शाम पाँच बजे इस वीडियो को देखना ना भूलें। Thank you.